भारत माता की भारत माता की आप सबको राम राम मेरट की ये धर्ती, क्रांती और क्रांती वीरों की धर्ती है इस धर्ती पर बाबा आउगर धाम उसका आशिरवाद है इस धर्ती ने चौदरी चरंसी जैसे महान सपूत देश को दिये है हमारी सरकार को उन्हें भारत रत्न देने का सवभाग्य मिला है मैं चौदरी साब को आजर पुर्वक स्रद्धानली अर्पित करता हूँ, नमन करता हूँ साथ्यों मेरेट की इस धर्ती के साथ ही मेरा कुछ अलग ही दिस्ता है आपको याद होगा 2014 में और 2019 में मैंने अपने चुनाव अभियान की शुरुवाद यहीं मेरट से की थी अब 2024 के चुनाव की पहली रेली मेरट में ही हो रही है साथ्यों 2024 के चुनाव सिर्फ एक सरकार बनाने का चुनाव नहीं है कौन साथ बने कौन न बने इसका चुनाव नहीं है 2024 का चुडाव विक्सिद भारत बनाने के लिए है 2024 का जनादेश भारत को दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी आर्थिक महाशक्ति बनाएगा मैं आपको याद कराना चाहता हूं जब भारत दुनिया में ग्यारवे नंबर की अर्थे बवस्ता था तो भारत में चारों तरब गरीबी थी जब भारत पांचवे नंबर पर पहुँचा तो पचीस करोड देशवासी गरीबी से बहार निकलने में सफल हुए और मैं आपको गारंटी देता हूं जब भारत दुनिया में नंबर तीन पर पहुँचेगा तो देश में गरीबी तो दूर होगी ही लेकिन साथ साथ एक सामर्थवान सथक्त मध्यमबर्ग देश को नई उर्जा देता होगा आज लिए आज पुरा देश कह रहा है तीसरी बार तीसरी बार तीसरी बार चार जून चार जून चार जून साथियों मैंने लाल कीले से कहा था यही समय है सही समय है भारत का समय आ गया है भारत चल पड़ा है आज भारत में तेजी से आज़ूनिक इंफ्रास्ट्रक्टर बन रहा है आज भारत इंफ्रास्ट्रक्टर के निर्मान पर अभूत पुर्वन निवेश कर रहा है आज हर सेक्टर में नव जमानों के लिए अंगिनात नए आउसर बन रहे हैं आज बेश की नारी शक्ति नए संकल्पों के साथ आगे आ रही है आज भारत की साथ दुनिया भर में भारत की साथ नई उचाई पर है इतना ही रही पूरी दुनिया भारत को भरोसे से देख रही है हमारी सरकार भी तीसरे कारेकाल की तैयारी में अभी से जुट गई है हम आने वाले पांच साल का रोड में बना रहे हैं नई सरकार मनने के बाद पहले सो दिनों में हमें कौन कौन से बड़े फैसले लेने हैं इस पर तेजी से काम चल रहा है पिछले दस वर्सों में विकास का जो मोमेंटम बना वो अब और तेजी से आगे बड़ेगा इन दस वर्सों में तो आपने विकास का ट्रेलर ही देखा है अभी तो हमें देश को बहुत आगे लेकर जाना है भाईयर भना मोदी को आज की पीडी के साथ ही आने वाली पीडियों की भी चिंता है देश की आने वाली पीडियों को पुरानी चुनवतियों में अपनी उर्जा ना खपानी पड़े मैं इसके लिए भी काम कर रहा हूं एंडिये सरकार के दस साल का रिपोर्ट कार्ड आपके सामने हैं इन दस सालों में ऐसे अने काम हुए हैं जिनको पहले असंभव मान लिया गया था अब आप देखिए अयोध्या में राम लला का भव्य मंदिर बनेगा ये लोगों को असंभव लगता था लेकिन राम मंदिर भी बना है और हर रोज वहां लाखों लोग दर्शन के लिए भी जा रहे हैं और आपने देखा है ब्रज में काना और राधा तो हर बार की तरह होली खेले ही इस बार अबद मैं राम लला ने भी खुब होली खेली साथियों हमारे देश में हमारी सेना को बन रैंक बन पैंशन को लेकर भी पहले कितने वाइदे किये गए थे कभी देश में बन रैंक बन पैंशन लागू होगा यह हमारे सेना के जवानों ने आशाथ छोड़ दी थी यह भी असंभव लगता था लेकिन हमने न सिर्फ बन रैंक बन पैंशन लागू किया बल्कि हमारे देश की सीमाओं की रख्षा करने वाले पूर्वस सहिनिकों को उनके हक का एक लाग करोड रुपे से जादा दिया साथियों तीन तलाग के विरूत एक सक्त कानून भी लोगों को असंभव लगता था आज तीन तलाग के खिलाब ना सिर्फ कानून बन चुका है बल्कि ये हजारों मुस्लिम बहनों की जिंदगी भी बचा रहा है लोकसभा और विधान सभाओं में महिलाओं को आरक्षन भी पहले असंभव लगता था लेकिन नारी शक्ती वंदन अदियाम आज सच्चाई बन चुका है साथियों जम्मो कश्मीर में आर्टिकल तिनसो सत्तर कभी हटेगा ये भी लोगों को असंभव लगता था लेकिन आर्टिकल तिनसो सत्तर भी हटा है और जम्मो कश्मीर का तेज विकास भी हो रहा है और इसलिए आज लोग बीजेपी के तीनसो सत्तर सिटों का आशिरवाद भी दे रहे हैं साथियों ये मोदी गरीबी से तपकर आज यहां पहुँचा है और इसलिए हर गरीब का दूख हर गरीब की पीड़ा हर गरीब की तकलीप मोदी भली भाती समझता है और इसलिए हमने गरीब की हर तिंता को दूर करने के लिए योजनाय बनाई गरीब को इलाज की चिंता न हो इसलिए हमने पाच लाक रुपिय तक के मुप्त इलाज वाली आईश्मान योजना बनाई गरीब को राशन की चिंता न हो इसलिए हमारी सरकार असी करोड जरुरत बंदो को मुप्त राशन दे रही है जिसको किसी ने नहीं पुछा उसको मोदी ने पूजा है हमने गरीब को सिर्फ ससकत ही नहीं किया है बलकि गरीब को उसका स्वाभी मान हमने लोटाया है यह हमारी सरकार है जिसने पचास करोड गरीबों के बैंक खाते खोले यह हमारी सरकार है जिसने चार करोड गरीबों को पक्के घर बना कर दिये हैं यह हमारी सरकार है कि जिसने ग्यारा करोड से ज्यादा सवचाले बनाकर महिलाओं की गरीमा की रक्षा की है ये हमारी सरकार है जिसने डाई करोड से जादा गरों में बिजिली कनेक्शन देकर उनके जीवन से अंधेरा दूर किया है भाईयों और बहनों बीते दस वर्ष देश में माताओं बहनों बेटियों के लिए सुविदा सुरक्षा और सम्मान के रहे हैं आने वाले पाँच सार नारी शक्ती की शम्रुद्धी के होने वाले हैं देश में करोडों बहनों बेटियों को हमने पहली बार उद्ध्यमी बनाया उनके लिए फोज के दूसरी नोकरियों के दरवाजे खोल दिये पुलीस हो या फिर अर्दसाइनिक बल हो इसमें आज बेटियों की संख्या दो गुने से अधिक हो चुकी है मुद्रा योजना ने करोडों बेहनों को पहली बार अपना बिजनेस शुरू करने का संबल दिया है पिछले दस वर्सों में दस करोड बेहने स्वयम सहायता समुहों से जुड़ी है इससे गाउं के हमारी बेहनों को अतिरिक कमाई होने लगी है और मोदी का सपना भी है और मोदी की गारंटी भी है अब देश की तीन करोड महिलाओं को ये मोदी की गारंटी सुननी जिए और दो अजार उन्तीस में मेरे से हिसाब भी मांग ले रा ये मोदी की गारंटी है तीन करोड महिलाओं को लखपती दीदी बनाने पर काम कर रहा है साथियों नमो ड्रोन दीजी योजना भी गाउं में बहनों का भाग्य बदलने जा रही है इसके तहत महिला स्वयम सहायता समुहों को आदुनिक ड्रोन दिए जा रहे हैं ये ड्रोन हमारी खेती का भविश्य बदलने वाले हैं खेती का काम आसान करने वाले हैं जब गाउं की बेटियां ड्रोन पाइलट बनेगी तो उनका गवरों भी बढ़ेगा उनकी कमाई भी बढ़ेगी और किसानी भी सरल हो जाएगी साथियों बीते दस वर्षों में देश ने देखा है कि ब्रस्टा चार के खिलाप कितनी बड़ी लड़ाई हमने शुरू किया है हमने सुनिस्चित किया है गरीब का पैसा बीच में कोई और नहड़ पाए हमारी सरकार ने कागजों से दस करोड फर्जी लाबारती हटाए अब हरार हो जाएंगे पहले ऐसी सरकार चलती थी जिसका जन्म नहीं हुआ ऐसे लोगों के नाम पर पैसे जाते थे ऐसे दस करोड नाम हटाने की मोदी ने हिम्मत की है और ऐसा करके हमने आपके देश वासियों के पौने तीन लाग करोड रुपिये गलत हाथों में जाने से बचाये हैं लेकिन भाई और बहनों मैं ब्रस्टाचार पर कारवाई कर रहा हूं इससे कुछ लोग बौखला गए हैं वो अपना आपा खो बैटे हैं और मेरे प्यारे देश वासियों मैं कहता हूं मोदी की गारंटी कहती है मैं मोदी का मंत्र है ब्रस्टाचार हटाओ वो कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ यह चुनाओ इन दो खेमों की लड़ाई है एक खेमा एंडिये का जो ब्रस्टाचार हटाने के लिए मैदान में है दूसरा वो खेमा जो ब्रस्टाचारियों को बचाने के लिए मैदान में फैसला आपको करना है क्या ब्रस्टाचारियों को बचाना है क्या ब्रस्टाचारियों को बचाना है ब्रस्टाचार जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए ब्रस्टाचार हटना चाहिए कि नहीं हटना चाहिए ब्रस्टाचार खतम होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए और इसलिए भाईयों मानों जम्मोदी पूरी ताकत से ब्रस्टाचार के खिलाप लड़ाई लड़ रहा है तो इन लोगों ने मिलकर एक इंडी गटबंदन मी बना लिया है इनको लगता है कि मोदी इन से डर जाएगा लेकिन मेरे लिए मेरा भारत मेरा परिवार है मेरा भारत मेरा परिवार है मैं अपने देश को ब्रस्टाचारियों से बचाने के लिए जो कर्दाम उठाए जा रहे हैं उनके खिलाब एक बहुत बड़ी लड़ाई लड़ रही है और इसलिए बड़े बड़े प्रस्टाचारी आज सलाखों के पीछे हैं सुप्रीम कौर्ड तक जमानत नहीं मिल रही है और इसलिए कई बड़े बड़े ब्रस्टाचारियों को कौड के चक्कर लगाने पड़ रहे हैं और इसलिए पूरे देश में आपने टीवे पे देखा होगा कहीं बिस्तर के नीचे से नोटों को डेर निकल रहे हैं कहीं दिवारों से नोटों के डेर निकल रहें और अब ये पी तो मैंने देखा बॉसिंग मशीन में नोटों के डेर थे साथियों मैं ब्रस्टाचारियों पर सिर्फ कारिवाई ही नहीं कर रहां लेकिन मेरे देश्वासी मेरी बात समझ लीजिए कि मेरी गारंटी है इन ब्रस्टाचारियों ने इन बेइमानों ने जिसका धन लूटा है उस धन को मैं लोटा भी रहा हूँ कॉंग्रेस की सरकार के दोरान गरीबों का छोटे निवेशकों का बैंकों का हजारो करो रुप्य हडप लिया गया था आपको खुसी होगी साथियों हमने ब्रस्टाचारियों की संपती जब्त करके कितने सत्रा हजार करो रुप्य कितने कितने सत्रा हजार करो रुप्य से जादा मैंने उन जिनके पैसे गए थे उनको वापिस लोटा दिया है जिनका पैसा गया है उनके पैसे बापिस मिले इसके लिए मैं लगातार काम कर रहा हूं इडी ने जो संपती जब्त की है और अगर रेकोर्ड मिलता है यह जिसके पैसे हैं उसी से पैसे गए हैं तो मोधी आपके पैसे बापिस दिलवाने के लिए जी जान से लड़ने वाला है और मैं आज मेरट की धरती क्रांतिकारियों की धरती वीरों की धरती से ब्रफ्चाचारियों को साप साप कह रहा हूं ब्रफ्चाचारी कान खोल के सुन ले ये मोधी पर चाहे कितने भी हम ले करें ये मोधी है रुकने वाला नहीं है ब्रफ्चाचारी चाहे कितना ही बड़ा क्योंड़ा हो एक्शन होगा जुरूर होगा जीतने देश को लुटा है उसे लोटाना ही पड़ेगा ये मोधी की गारंटी है साथ्यों मेरट की इस धर्ति का बेश की अखंडता और एक्ता से बड़ा रिष्टा रहा है ये स्वतंत्रता सेनानी बीर मंगल पांडे की कर्म भूमी है ये धर्ति दंसी कोतवाल जैसे शुर्वीर की धर्ति है शौर्यकी धर्ति से आज मैं पूरे बेश को बताना चाहता हूं कि कैसे कॉंग्रेस और इंडी एलाइंस देश की अखंडता और देश की एक्ता को तोड़ते रहे हैं आज ही कॉंग्रेस का ये एक और बेश विरोधी कारणावा देश के सामने आया है तमिल नाडु में भारत के समूदरी तड़ से कुछ दूर कुछ किलोमेटर दुरी पर स्री लंका और तमिल नाडु के बीच में समंदर में एक टापू है एक द्वीप है कच्चा थिवू अलग अलग नाम भी लोग बोलते हैं कच्चा थिवू ये द्वीप सुरक्षा की द्रस्ती से बहुत महत्वपुण है देश आजाद हुआ तब हमारे पास्ता और ये हमारे भारत का अभिन्न अंग रहा है लेकिन कॉंग्रेस ने चार पांच दसक पहले कह दिया कि ये दिप्तों गैर जरूरी है फाल्तु है यहां तो कुछ होता ही नहीं है और ये कहते हुए मा भारती का एक अंग आजाद भारत पर ये कॉंग्रेस के लोगों ने इंडिय अलाइक के साथियों ने मा भारती का एक अंग काट दिया और भारत से अलग कर दिया बेट कॉंग्रेस के रवईय की कीमात आज तक चुका रहा है भारत के मचवारे मचली पकड़ने के लिए समंदर में जाते हैं तमिल नारू के हैं केरल के हैं पुडी चेरी के हैं सेलंगरा के हैं इस द्वीब की तरप जाते हैं तो इन्हें गिरफतार कर लिया जाता है उनकी बोट को कपजा कर लिया जाता है ये कॉंग्रेस के पाप का परणाम है कि हमारे मच्वारे आज भी सजा भुगत्ते चले जा रहे हैं और कॉंग्रेस पार्टी इतनी बड़ी उनकी पाप के जब बात आती है तो कॉंग्रेस की बोलती बंद हो जाती है डीम के जैसे दल जो कॉंग्रेस के साती है वे भी मुँपे ताला लगा करके बैठ जाते है आप मुझे बताईए क्या ऐसा इंडी गड़ बंदन जिसने माप भारती का टुकड़ा करके दे दिया क्या ऐसा गड़ बंदन देश हित में कोई फैसला ले सकता है क्या देश का भला कर सकता है क्या देश को एक रख सकता है क्या साथ्यों इंडी गड़ बंदन वाले ना देश के जवानों का हित सोच सकते हैं ना ही देश के किसानों का हित सोच सकते हैं ना ही देश के मच्छवारों का हित सोच सकते हैं किसानों से नफ्रत करने वाले इंडी गड़ बंदन ने चौदरी चरण सीजी को भी उचित सम्मान नहीं दिया जब चौदरी साहब को भारत रत्त पर संसद में चर्चा हो रही थी तब इंडी गड़ बंदन ने पार्लामेंट के अंदर जो किया वो पूरे देश ने देखा है जब हमारे छोटे भाई जेंड चौदरी संसद में चौदरी चरण सीजी के भारत रत्त के सम्मान को ले करके बोलने के लिए खड़े हुए तो उनकी आवाज को रोकने की कोशिश की गई भाई जेंड चौदरी को अपमानिस करने का प्रयास किया गया कॉंग्रेस और सपा को देश के किसान इस छेत्र के लोगों की गर गर जाकर के माफी मागनी चाहिए और यहां का एक रागरिक कभी भी कॉंग्रेस सपा जैसे उनके साथियों को कभी भी माफ नहीं कर सकते हैं साथियों चौदरी साम ने अपना जीवन किसानों के समुरुद्धि के लिए समर्पित किया था हमारी सरकार भी किसानों के कल्यान को सरवोच प्रात्विक्ता देते हुए काम कर रही है यहां थो इतनी बड़ी अनाज मंडी है यहां की गुड की मंडी सारे देश में जानी जाती है आप भूले नहीं होंगे कि कैसे आप गन्ना किसानों को परिशान किया गया गन्ना किसानों के हजारों करोड रुपिये बकाया होना सामान ने बात हो गई थी चीनी मिलों को धणादर बंद किया जा रहा था कोडियों के भाव बेचा जाता था मोदी ने किसानों के साथ हो रही ये सारी हेरा फेरी बंद करा दी है साथियों हम गन्ने की खेती को चीनी और गुर तक सिमित नहीं रखना चाहते हैं हम देश की हर गन्ना बेल्ड को देश की उर्जा बेल्ड भी बनाना चाहते हैं गन्ने से बनने वाले इथेनौल से गाड़ियां चले इसके लिए देश बर में काम हो रहा है दस वर्थ पहले सिरफ 40 करोल लीटर इथेनौल बनता था आज 500 करोल लीटर इथेनौल का उत्पादन हो रहा है इथेनौल की खरीद बढ़ने से दस सान में लगबाग सत्तर हजार करोल रुपिये देश के किसानों को मिले हैं साथियों हमारा निरंतर प्रयास है कि किसान की लागत कम और लाबदिक हो इसलिए पी-एम किसान सम्मान निति के जरिये यू-पी के किसानों को हजारो करोल रुपिये की बदद की गई है 500 करोल रुपिये तो उससे भी ज़्यादा अकेले मेरट के किसानों को मिले हैं आज यूरिया की जो बोरी दूसरे देशों में तीन हजार रुपिये तक में मिलती हैं वही बोरी हम किसानों को सिरफ 300 रुपिये में भी 300 से भी कम कीमत में दे रहे हैं आप सभी किसानों की बंदारण की समस्या को दूर करने के लिए भी बीजेपी सरकार ने बड़ा कदम उठाया है हमने दुनिया की सबसे बड़ी बंदारण योजना की शुरुवात की है इसके तहट देश में दो लाग से जादा गोदाम बनाए जा रहे हैं हमारी सरकार मिलेट्स स्री अन्न के लिए जो अभ्यान चला रही है उसका भी बड़ा फाइदा छोटे किसानों को मिल रहा है भाई और बहनों एंडिये सरकार आपके पैसे बचे इस दिशा में लगातार काम कर रही है हमने कम बिजली से जादा रोसनी देने वाले एलीडी बल्की योजना बनाए इसे गरीब और मजलम वरके बिजली बिल में हजारो करोड उप्य बचे अब हम एक नई योजना लेकर आए है और मैं तो चाहूंगा इस ठेत्र के लोग इस योजना का बरपूर फायदा उठाए हमारी नई योजना है पी-एम सूर्य घर मुप्त बिजली योजना इसके तहट आपके घर का बिजली का बिल जीरो प्री बिजली हर परिवार को मिलेगी इस योजना अब योजना क्या है गड़ की छत पर सोलर प्लांट लगाने किये लगबग 75,000 रुपिय ताक सरकार मदद करेगी कुछ हपते पहले योजना शुरू हुई है अब तक एक करोण लोग जुड़ चुके हैं और मैं वादा करता हूँ चुनाव सबाबत होने के बाद सरकार बनते ही मैं इस काम को और तेज करने वाला हूँ ताकि आपका बिजली का बिलचिरो हो जाए साथियों ये भाज़पा सरकार है जिश्पूरे खेत्र में विकास को नई उचाई पर ले जा रहा है देश का पहला नमो भारत ट्रेन कोरिडोर दिल्ली से मेरट तक बना है आज मेरट जिले से होकर तीन अलग-अलग एक्सप्रेस वे गुजर रहे हैं मेरट मेट्रो पर भी तेजी से काम चल रहा है हमारा मेरट फ्रेट कोरिडोर से भी कनेक्टेर है यहां मेजर ध्यानचन स्पोर्ट उनिवर्सिटी बन रही है मेरट एक बड़ा एजुकेशन हब भी बन रहा है जिस प्रकार का इंफ्रास्रेक्टर मेरट में बन रहा है उससे यहां हर प्रकार के छोटे बड़े उद्योग का विस्तार होगा नव जमानों के लिए रोजगार के नए आउसर बनेंगे जाथियों इस रेली में बीजेपी के कायर करता होने आर एल्डी के कायर करता होने एंडिये के हमारे सभी साती दलों ने भारी मेहनत की है एंडिये ने इस खेत्र में बहुत मजबूत उम्मिद्वार खड़े की है हमारे अरून गोविल जी राजकुमार सांगवान जी राजकुमार सांगवान जी संजीव बालियान जी भाई चंद्रन जी प्रदिप चोजरी जी हमारे इंसाथ्यों को भारी मतों से विजयी बनाने के लिए मैं आप सबसे प्रार्षना करने आया हूँ और इसलिए बैठ सकते हैं इसलिए 19 एपरील और 26 एपरील को आप गर्मी कितनी क्यों न हो बोट डालने के लिए जुरू निकलना है बोट डालेंगे न और ऐसे भी डलवाएंगे न गर गर जाएंगे न आपका वोट विक्सित भारत के लिए होगा आपका वोट देश हित्में और बड़े दिनने के लिए होगा और इसलिए आप मेरे साथ बोलिये आप सब मेरे साथ बोलिये विक्सित भारत के लिए चार सो पार विक्सित भारत के लिए गरीबी से मुक्ति के लिए युवाओं को नए अवसर के लिए युवाओं के नए अवसर के लिए नारी सतक्ति करन के लिए किसानों की समृद्धि के लिए ब्रस्ताचारियों को जेल बेदने के लिए साथियों आप मेरा एक काम करेंगे करेंगे ऐसे ने हाथ उपर करके बताईए मेरा एक काम करेंगे ये मेरा परसनल काम है करेंगे चुनावाला काम नहीं करेंगे पक्ता करेंगे मेरा काम बहुत छोटा सा है आप गर गर जाना और हर गर जाकर के कहना महारे मोदी जी मेरत आये थे और मोधी जी ने आपको प्रणाम भेजा है मेरा प्रणाम गरवगर पहुचा दीजिए मेरे साथ बोलिए भारत माता की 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 भार बताया कामकाज कैसा रहा और ये भी बताया कि तीसरी बार वो आएंगे तो क्या करेंगे लेकिन सबसे ज़्यादा बड़ा हमला उन्होंने किया विपक्षी गटबंधन इंडिया पर और इंडिया को आड़े हातों लेते वे कहा कि भरष्टाचारी चाहे जितना बड़ा हो ए करें